नमस्कार दोस्तों, चार दिसंबर और चार दिसंबर में क्या हुआ आलोक इंडस्ट्री पे कि एक एक्सचेंज पे UPPER सर्किट लगा और दूसरी एक्सचेंज पे LOWER सर्किट लगा। तो मैं आपको LOWER सर्किट वाली बीएससी की ट्रेडिंग सबसे पहले आपके पास दिखाने की कोशिश की है। तो वीडियो पे स्टार्टिंग पे ही ये चीज़ मैं कह देता हूँ कि डरने की कोई बात नहीं है। आ, ये एक एक्सचेंज पे ज़रूर इस पे LOWER सर्किट लगा है, बट एनएससी पे अब आप जब इसकी ट्रेडिंग हिस्ट्री देखिएगा जाके तो ट्रेडिंग देख के आपके दिमाग चौंक जाएंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़ देखिए, एनएससी पे सॉरी बीएससी पे LOWER सर्किट लगा, मार्केट खुलने के बाद ये चार रुपये दस पैसे का हाई बना रहा था, ठीक है। चार रुपये दस पैसे हाई बनाने के बाद इसने चार रुपये इकहत्तर पैसे का लो बनाया और इसकी जो क्लोजिंग है चार रुपये तिहत्तर पैसे की। तो LOWER सर्किट पे एक्चुअली पे सर्किट पे इसने क्लोजिंग नहीं की क्योंकि सर्किट था तीन रुपये इकहत्तर पैसे पे, बट सर्किट्स खुलने के बाद इस पे ट्रेडिंग हुई बीएससी पे, बहुत सारे ट्रेड्स हुए और ट्रेडिंग होने के बाद ये स्टॉक क्लोज हुआ तीन रुपये तिहत्तर पैसे पे। LOWER सर्किट नहीं लगा है। आ, और आ, मैंने थंबनेल पे लिख, लिखा था क्योंकि इस पे एक टाइम था जिस पे LOWER सर्किट लगा था, इसीलिए तो मैं ये क्लियरेंस दे दिया क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ जाएंगे कि सर LOWER सर्किट तो लगा नहीं। आ, जी हाँ, LOWER सर्किट नहीं लगा, बट प्राइस तो आ, LOWER सर्किट का ही है, एक चीज़ आप देख पा रहे होंगे। और जैसे मैं एनएससी का इसी का एनएससी का आज ट्रेडिंग देखूंगा तो एक समय एनएससी पे भी ये चीज़ हुआ, ट्रेडिंग खुली और ये स्टॉक नीचे की ओर गया। नीचे की ओर जाने के बाद तीन रुपये बीस पैसे पे थोड़ी देर के लिए सर्किट लगाया और सर्किट लगाने के बाद फिर ये ओपन होता है क्योंकि बाइंग ऑर्डर इतनी ज़्यादा है कि इस स्टॉक पे अभी LOWER सर्किट लगना इतना आसान नहीं हो पाएगा। ये मैं अपने आ, सिर्फ और सिर्फ अपनी तरफ से नहीं करता हूँ, इसका डेटा हमें ये कह रहा है जो मैं आपके सामने प्रेजेंट करूँगा। देखिए, सबसे पहले एक चीज़ क्लियर करता हूँ कि एनएससी पे UPPER सर्किट और बीएससी पे LOWER सर्किट क्यों। तो देखिए, प्राइस का डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा हो चुका था। आज जब एनएससी पे आपका हाई बन रहा था, आप देखिए तीन रुपये पैंतालीस पैसे का हाई बन रहा है एनएससी पे, और वहीं अगर आप देख पा रहे होंगे तो बीएससी पे इसका हाई था चार रुपये दस पैसे का। तो आप देख रहे हैं कि एक छोटे से स्टॉक में लगभग लगभग पैंसठ पैसे का एक्सचेंज गैप हो गैप हो चुका और ये एक्सचेंज गैप का जो लॉस है वो कौन भरपाई करेगा। स्टॉक दोनों ही जगह पे ट्रेड कर रहा है और हम लोग दोनों में से किसी भी एक्सचेंज पे सेल या बाई कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा गैप था, इतना छोटे स्टॉक पे बहुत गैप हो चुका था। तो एक जगह पे LOWER सर्किट और एक जगह पे UPPER सर्किट लगाया गया। तो देखिए एनएससी पे सेलिंग हुई है, सॉरी एनएससी पे बाइंग हुई है और बीएसई पे सेलिंग हुई है। ये रेट को मैनेज करने के लिए किया गया है। जैसा कि हम लोग पीछे भी अगर देखेंगे तो एक बार ALOK INDUSTRIES पे ऐसा और एक बार हो चुका है। अगर आप बहुत लंबे समय से ALOK INDUSTRIES को ट्रैक कर रहे हैं तो आपको शायद पता होगा। एनएससी और बीएसई में इसी तरह की रेट रेट की बहुत ज़्यादा डिफर हो चुकी थी और जिसके वजह से कंटिन्यूअसली दो या तीन दिनों तक, इफ़ एम आई राइट, तो दो से तीन दिनों तक दोनों ही एक्सचेंजेस पे एक में UPPER CIRCUIT लग रहा था और दूसरे पे ट्रेडिंग चालू रहती थी, बट प्राइस काफ़ी डाउन साइड दिखता था और लास्ट में उसे मैनेज कर लिया गया। रेट लगभग अप्रॉक्सीमेटली एनएससी और बीएसई का इक्वल कर दिया गया। तो ये कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ नहीं, बट नाइन्टी फाइव परसेंट में दावे के साथ कहता हूँ कि ये जो रेट का आ, कम और ज़्यादा एनएससी और बीएसई पे आ, जो डिफ़र थी, इस डिफ़र को मैनेज करने के लिए इस तरह का किया गया है। तो इस LOWER CIRCUIT से डरने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी मीडिया में कहीं पे भी न्यूज़ पे, न्यूज़पेपर पे और किसी भी वेबसाइट पे इसके रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ नहीं आई है और ना कुछ बैड न्यूज़ है जिसके वजह से LOWER CIRCUIT लगा है, क्योंकि LOWER CIRCUIT लगने से दोनों ही एक्सचेंजेस पे LOWER CIRCUIT लगता है, क्योंकि आ, माल बिकने की होड़ सबको पड़ी रहती है। जैसा कि रिलायंस नोबल में हम लोग हम लोगों ने देखा आज, दोनों ही जगह पे दोनों एक्सचेंज पे एक साथ LOWER CIRCUIT लगा और माल बिक नहीं पा रहा। अभी चलिए हम लोग देखते हैं कि एनएससी पे किस तरह की कारोबार हुई है इस पे। तो एक मिनट देखिए, एनएससी पे जब आपकी ट्रेडिंग हिस्ट्री इसकी देखिएगा तो आपके दिमाग के बत्ती जल जाएँगे। देखिए एनएससी पे जो क्वांटिटीज़ ट्रेड हुई हैं वो है एक करोड़ पैंतालीस लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ सत्तासी शेयर और डिलीवरी देखिए एक करोड़ छः लाख पचासी हज़ार चार सौ सत्तासी और तिहत्तर परसेंट की डिलीवरी परसेंटेज है, क्योंकि एक समय इस पे आ, आ, इसमें UPPER CIRCUIT कंटिन्यूसली लगा हुआ नहीं था, एक बार UPPER CIRCUIT खुला था और इसी के वजह से इतनी ज़्यादा क्वांटिटी। बट डिलीवरीज देखिए शेयर्स की एक करोड़ छः लाख पचासी हज़ार सात सौ चार सौ सत्तासी शेयर्स की डिलीवरीज हुई हैं। तो इतना क्वांटिटीज़ पे डिलीवरी हो रहा और इतनी क्वांटिटीज़ पे डिलीवरी डिलीवरी नहीं होती अगर इंटरनली कुछ बातें रहती तो। ये एकदम आप 95 से 99 परसेंट कर सकते हैं कि ये एक्सचेंज का जो रेट गैप हो चुका था, एक एक्सचेंज पे चार रुपये पाँच पैसे दस पैसे पे ट्रेड करता है स्टॉक और एक एक्सचेंज पे तीन रुपये पैंतालीस पैसे पर, और इतना छोटा स्टॉक, तो ये कहीं ना कहीं बहुत दिक्कत होती है। अभी भी पचास पच्चीस लाख अप्रॉक्सीमेटली चौबीस लाख, पच्चीस लाख नहीं चौबीस लाख शेयर्स अभी भी बिड क्वांटिटी पे पड़ा हुआ, तो कल भी UPPER CIRCUIT लगने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ये था एनएससी पे। अभी हम लोग चलते हैं बीएसई पे और देखते हैं कि कितनी शेयर्स की ट्रेडिंग हुई वहाँ।
देखिए, इस एक्सचेंज पे भी हिलाने वाली ट्रेडिंग हुई है एक करोड़ तिहत्तर लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ बहत्तर शेयर्स और डिलीवरी लगभग उतनी ही एक करोड़ छः लाख तिरानवे हज़ार तीन सौ अट्ठाईस शेयर्स की डिलीवरी। डिलीवरी परसेंटेज इकसठ परसेंट है क्योंकि ट्रेडिंग जो हुई है वो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटीज़ में हुई है। तो कुछ लोगों ने हो सकता है इस पर प्रॉफिट बुकिंग की होगी और ये बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं जिन्हें इससे मायने नहीं रखता लॉन्ग टर्म के लिए, बस परसेंटेज देखते हैं कि हमें कितना परसेंटेज की प्रॉफिट हुई है। तो कंटिन्यूसली पाँच सात से आठ दिनों से ये UPPER सर्किट में है और चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट की UPPER सर्किट है। तो लगभग पैंतीस से चालीस परसेंट का रिटर्न इसने एक हफ्ते पे निकाल के दे दिया है। और ये पैंतीस से चालीस परसेंट अगर किसी ने पचास लाख रुपये लगाया होगा तो आप समझ सकते हैं कि कितनी प्रॉफिट हुई होगी उनको। तो जो भी है फर्दर ये सब बातें मैं नहीं करूँगा इसे पर्टिकुलर हमारे चैनल पे। देखिए, इस पे डरने की कोई बात नहीं है, यही अपडेट लाने के लिए मैंने ये वीडियो कंपोज किया। तो कमेंट में ये ना लिखें कि आप सिर्फ ALOK INDUSTRIES पे कंटिन्यूसली वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। ये पैनिक बात थी, बहुत सारे लोगों को पता होगा ये बात, लेकिन उतने ही उससे भी ज़्यादा कहीं जो लोग हैं उनको इस चीज़ के बारे में पता नहीं होगा। और वो अगर बीएसई और एनएसई पे सिर्फ देख रहे होंगे, कोई अगर बीएसई पे सिर्फ देख रहा तो उसे उन्हें सिर्फ LOWER CIRCUIT दिखाई देगा और वो हो सकता है टेंशन में आ सकते हैं। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हैं आप और हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, आपको हर अपडेट हर स्टॉक का पहुंचाना हमारी जिम्मेवारी है। तो चलिए इस वीडियो पे ALOK INDUSTRIES के लिए सिर्फ इतनी ही बातें करूंगा। कोई भी नई बातें अभी हम हमें नहीं मिली है जिसका मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवाऊं। डरने की ज़रूरत नहीं है, ALOK INDUSTRIES पे बिल्कुल बिंदास बने रहने की दिन है। जब तक किसी तरह का कोई आ, न्यूज और इस स्टॉक को LOWER CIRCUIT तक ले जाएगा नहीं आती है, तब तक बिल्कुल बने रहा जा सकता है और किसी तरह की कोई डरने की बात ही नहीं है। अभी आ, जिस हिसाब से सारी चीज़ें हो रही है वो हमारे फेवर पे है, हमारे जैसे छोटे निवेशकों के फेवर पे है, तो डरने की क्या बात है। बस एक ही पैनिक सिचुएशन हो सकती है जो कि मैंने हर एक वीडियोस पे कहा है कि रिलायंस इंडस्ट्री बहुत बड़ी कंपनी है और उनको अगर कहीं ना कहीं ईगो में अगर हर्ट हर्ट हुआ होगा तो वो एसएटी जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। बट इसका भी डिस्क्लोजर मैंने दिया है कि वहाँ उन दोनों जगहों पे भी हो सकता है इनको आ, इसी के अगेंस्ट में डीलिस्टिंग के अगेंस्ट में ही डिसीजन मिलने की पूरी चांसेस है, क्योंकि एस्सार स्टील के केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कह दिया था कि आ, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। जो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स ने इस कंपनी के लिए फ़ैसला किया है, उनका केस अलग था कि उनको जो पैसे डिस्ट्रीब्यूट करने थे वो किस हिसाब से करेंगे, और जो फाइनेंशियल क्रेडिट्स क्रेडिटर्स और और ऑपरेशनल क्रेडिटर्स अलग थे, तो उन्होंने अपने अपने हिसाब से पैसे डिस्ट्रीब्यूशन की मांग की थी, बट कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स और एनसीएलटी का फैसला ही उन्होंने कहा कि आपको मानना होगा। तो इसी तरह से जो भी बातें होंगी मैं आपको अब तक पहुंचा दूंगा, डरने की ज़रूरत नहीं है। ALOK INDUSTRIES पे बिल्कुल बने रह, रहा जा सकता है। आगे क्या होगा किसी को नहीं पता। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ ALOK INDUSTRIES के। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो एक बार ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही कमेंट कीजिएगा। एक अच्छा कमेंट हमें हमेशा मोटिवेट करेगा आपको एक बेहतरीन काम करके आपके सामने प्रेजेंट करने के लिए। तो thank you, thank you very much.